हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त राजेश रंजन। और फ्रेंड्स, यहां पर एक अपडेट निकल कर आई है जो मैं आपके सामने लेकर आया हूं। तो फ्रेंड्स, आपको आ, मैं बताऊंगा पूरी तरह से, पूरी जानकारी मैं बताऊंगा कि किस तरह का अपडेट निकल कर आया है। एक बहुत बड़ी बुरी खबर है एन से जो d.el.ed की है उनके लिए। तो इससे पहले मैं कहना चाहूँगा फ्रेंड्स, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बगल में बनने वाले bell icon को भी दबा दीजिए। और फ्रेंड्स, एक बात और कहना चाहूँगा कि आपने प्लेलिस्ट में मांग किया था कि सर प्लेलिस्ट में वीडियो रखिए, तो मैं प्लेलिस्ट बना दिया, हर एक विषय का अलग अलग प्लेलिस्ट बना दिया। तो अगर आप और भी वीडियो आपको देखना है तो प्लेलिस्ट में जाइए, आपको आपके पसंद का वीडियो वहाँ पर बना हुआ है प्लेलिस्ट में, तो आप मिल जाएगा। और फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंत में इस वीडियो पे आपको दो वीडियो और मिल जाएंगे, तो अंत तक जाना देखना ना भूलिए, और वहां तक आपको टच करके दो वीडियो में से कोई और वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आप खबर बताता हूं कि क्या खबर निकल कर आई है, कि किस प्रकार का अपडेट निकल कर आई है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि किस प्रकार का अपडेट निकल आई है। तो ये है N I N I O S से d.el.ed course सबके लिए नहीं, आरटीआई से किया पर्दाफाश, आरटीआई से किया गया पर्दाफाश। फ्रेंड्स, यहाँ पर एक आलोक कुमार के नाम का व्यक्ति आरटीआई किया था। यहाँ पर देखिए, आलोक कुमार का नाम का एक व्यक्ति था जिन्होंने आरटीआई किया था। क्यों किया था? क्योंकि इन्होंने कहा था कि क्या सरकारी विद्यालयों में d.el.ed कर रहे स्टूडेंट, d.el.ed कर रहे अभ्यर्थी प्राइवेट शिक्षक बन सकते हैं या नहीं। तो इसी पर से आरटीआई की तरफ से जवाब दिया गया था कि नहीं बन सकते हैं। तो यहाँ पर पहले आप लिस्ट देख लीजिए, हेडिंग देख लीजिए, सूचना में आई बातें, एनआईओएस सिर्फ उन्हीं अप्रशिक्षित शिक्षकों के लिए जो पहले से सेवा में बने हुए हैं, पहले से जो सेवा में है उनके लिए ही एनआईओएस मान्यता देती है। और यहाँ पर देखिए, आपको मैं बता देना चाहूँगा कि यहाँ पर, सॉरी, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर यहाँ पर लिखा है जो विद्यालय में कार्यरत भी नहीं थे उनका हुआ नामांकन। फ्रेंड्स, बहुत इसमें धांधली किया गया है d.el.ed में कि जो स्टूडेंट यानी कि विद्यालय में नहीं पढ़ाते थे, जो शिक्षक नहीं पढ़ाते थे, उनका भी नामांकन किया गया है, उनको भी अप्रशिक्षित माना गया है। कैसे माना गया है कि यहाँ पर देखिए, एक बिहार का एक न्यूज़ है, ये प्राइवेट स्कूलों में वैसे बेरोजगार को भी अप्रशिक्षित शिक्षक के नाम पर कोर्स में नामांकन दिला दिया गया जो विद्यालय में कार्यरत भी नहीं थे। सिर्फ मुजफ्फरपुर में इसकी संख्या हजारों की है, जिनके मुताबिक हर ऐसे बेरोजगार को निजी स्कूल में नामांकन के बदले मोटी रकम वसूली। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर एक कहना चाहूंगा कि वैसे वैसे अप्रशिक्षित शिक्षक जो विद्यालय में नहीं पढ़ाते थे और वो किसी प्राइवेट स्कूल से अपने d.el.ed में नामांकन करवा लिए हैं प्राइवेट स्कूल के माध्यम से, तो एक बहुत बड़े एक धांधली यहाँ पर किया गया है। इसी की जांच की जाएगी और जांच करने के बाद में आपको आराम से मिलेगा मान्यता, किसी घबराने की कोई जरूरत नहीं है। तो चलिए मैं बताता हूं कि किस प्रकार से मान्यता मिलेगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर सीधा लिखा है कि अप्रशिक्षित शिक्षक जो पहले से सेवा में है, तो आप, आप, आप अगर d.el.ed किए हैं कहीं से, किसी स्कूल से, तो आपको उस स्कूल ने आपको पहले से शिक्षक कार्यरत दिखाएंगे, तभी तो आप वहां से d.el.ed किए हैं। तो आपको टेंशन लेने की कोई आवश्यकता नहीं है, वह स्कूल आपके जो है पिछले साल और उसके पिछले साल दो तीन साल का वो मेंटेनेंस करके रखेगा कि हाँ यहाँ मेरे स्कूल में यह शिक्षक थे, हैं और ये पढ़ाते हैं, इतने दिनों से पढ़ा रहे हैं, तभी तो मैं इनको यहाँ से प्रशिक्षण करवाने के लिए d.el.ed के लिए फॉर्म भरा है। तो यहाँ पर किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है। हाँ फ्रेंड्स, दिक्कत हो सकती है, आपको प्रॉब्लम हो सकती है कहाँ पर कि अगर उस स्कूल में तीस बच्चे पर एक शिक्षक से ज़्यादा का रेशियो है तो वहाँ पर आपको प्रॉब्लम हो सकती है। क्योंकि फ्रेंड्स बहुत सारे स्कूल ऐसा है ना कि वहाँ पर स्कूल बच्चे पच्चीस हैं और वहाँ पर पाँच शिक्षकों को प्रशिक्षण दिला दिया गया है। तो यहाँ पर एक बड़ी समस्या हो सकती है कि आपके स्कूल में बच्चे कितने हैं और कितने शिक्षक वहाँ से प्रशिक्षण प्राप्त किया है। तो वहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर आपके स्कूल में बच्चे दस, तीन सौ बच्चे हैं उस स्कूल में, किसी स्कूल में तीन सौ बच्चे हैं, तीन सौ, तो उसमें दस शिक्षकों का प्रशिक्षण कराना एक वैध है। अगर वहाँ पर पंद्रह करा लिए तो ये अवैध है। तो यहाँ पर पांच शिक्षक शिक्षक जो है वो उस पर गाज गिर सकती है, उनकी मान्यता नहीं हो सकती है या फिर उनको फॉर्म भरने नहीं दिया जाएगा। लेकिन किसी प्रकार कोई समस्या नहीं होगी। मैं आपको गारंटी देता हूं कि आप अपनी तैयारी में लगे रहिए, आपको फॉर्म भरने के लिए, टेट का फॉर्म भरने के लिए मिलेगा और आप टीटी पास करोगे और सरकारी नौकरी भी आपकी होगी। क्यों होगी फ्रेंड्स? क्योंकि पूरे भारत की बात है फ्रेंड्स, किसी एक राज्य की बात नहीं है। पूरे भारत में सोलह से अठारह lakh candidate D N I U S से d.el.ed कर चुके हैं और अभी कर रहे हैं। तो इतने लोग हैं तो कहीं ना कहीं सरकार को कुछ न कुछ सोचना पड़ेगा अगर समस्या आती है तो। लेकिन मेरे ख्याल से कोई समस्या नहीं होगी, आपको टेंशन लेने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप अपनी तैयारी में लगे रहिए, आप मेहनत और लगन से और अपनी मंजिल को पाइए। ऐसे अपडेट रोज निकलते हैं फ्रेंड्स, ये कोई कानूनन अपडेट नहीं है। ऐसे अपडेट रोज निकलते हैं और रोज जाते हैं, आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ पर एक जानकारी आया था तो मैंने आपको ये जानकारी दे दिया। और फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, बहुत कम लाइक आते हैं फ्रेंड्स, लाइक कर दीजिए और शेयर अपने दोस्तों के साथ कर दीजिए। जो आपके फ्रेंड्स d.el.ed किए हैं उनको जानकारी नहीं है तो उसके साथ शेयर कर दीजिए। और इस वीडियो के अंत में आपको स्क्रीन पे दो वीडियो और मिलेंगे, वो वीडियो भी आप चाहे तो देख सकते हैं स्क्रीन पे टच करके। तो ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट।